नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Chhatrapati Shahu ji Maharaj University, जो एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। यहाँ PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के लिए। और जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, more than nine hundred seventy two seats आपको मिल जाएगा बयालीस सब्जेक्ट्स में। और इसके साथ साथ बहुत सारे स्कॉलरशिप आपको मिल जाएगा यूनिवर्सिटी में। और पढ़ाई करते साथ और पढ़ाई करने के बाद भी आपको जॉब का अपॉर्चुनिटी भी मिल जाएगा यूनिवर्सिटी एफिलिएटेड कॉलेज में। तो एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। तो जो भी आप इंटरेस्टेड हो आप यहाँ एडमिशन कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching related studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये है Chhatrapati Shahu ji Maharaj University Kanpur. फिर से देखिए, ये भी एक यूनिवर्सिटी है, यहाँ भी मेंशन किया गया है Chhatrapati Shahu ji Maharaj University Kanpur. फिर से ये भी एक यूनिवर्सिटी, देखिए वेबसाइट यहाँ मेंशन किया गया है Chhatrapati Shahu ji Maharaj University Kanpur. तो ये तीनों में से कौन सा सही है, आप ये तो गूगल में सर्च करोगे तो आपको बार बार यही यूनिवर्सिटी का नाम ही दिखाएगा, यही यूनिवर्सिटी वेबसाइट ही आपके सामने आएगा। आप जितने बार सर्च करोगे आपके सामने आएगा। ये जो यूनिवर्सिटी जो साइट है ये आपके सामने नहीं आएगा और ये भी यूनिवर्सिटी का जो साइट है ये आपके सामने नहीं आएगा। एक्चुअली ये जो यूनिवर्सिटी का साइट है ये बहुत पुराना साइट है, ठीक है। और ये जो साइट है ये अभी अभी नया बना है। तो आप यदि गूगल में बार बार सर्च करोगे तो आपको ये जो यूनिवर्सिटी का साइट ये आपको कभी भी नहीं दिखेगा। तो इसके लिए इसका जो लिंक है ये लिंक आपको डालना पड़ेगा गूगल में, तभी ये दिखाई देगा, नहीं तो आपको बार बार यहाँ दिख ये यूनिवर्सिटी का साइट आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। और इस लिंक मैं दे दूंगा। तो यहाँ देखिए, ये इसका पुराना वाला साइट है और ये इसका नया वाला साइट है, Chhatrapati Shahu ji Maharaj University Kanpur, और ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। अभी चलिए हम इसका थोड़ा सा नीचे चलते हैं। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप देखना कि ये जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए एक जो डेडिकेटेड वेबसाइट बनाया गया है वही वेबसाइट यहाँ आपका ओपन हो जाएगा। ये इसके लिए एक जो एक डेडिकेटेड वेबसाइट है। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है PhD एप्लीकेशन, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। नहीं तो देखिए नीचे यहाँ भी मेंशन किया गया है PhD एप्लीकेशन, तो आप कहीं भी क्लिक करके आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं PhD एप्लीकेशन के ऊपर। तो यहाँ देखिए यूनिवर्सिटी के तरफ से भी एक छोटा सा वीडियो बनाया गया है, आप चाहो तो यूट्यूब में इसको देख सकते हो, नहीं तो यहाँ भी क्लिक करके आप देख सकते हो। स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर यहाँ बताया गया है कि आप PhD के लिए कैसे एडमिशन करें।
यहाँ देखिए एक अप्लाई बटन दिया गया है, यहाँ भी आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यह है इसका वीडियो, उसके नीचे आप यहाँ देख सकते हो अप्लाई now, यहाँ क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक इसी के नीचे आप देख सकते हो यहाँ एक ईमेल आईडी दिया गया है और एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया है। आपको यदि किसी भी प्रकार का हेल्प चाहिए तो आप दोनों ईमेल आईडी या हेल्पलाइन नंबर पे क्लिक करके आप यहाँ पूछ सकते हो। Then हम यहाँ क्लिक कर लेते हैं अप्लाई now पे। तो देखिए जब आप अप्लाई now पे आप क्लिक करोगे आपको यहाँ बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दिखाई देगा। फर्स्ट एडवर्टाइजमेंट, आप यदि एडवर्टाइजमेंट देखना चाहते हो तो यहाँ आप व्यू करके आप देख सकते हो। यदि इंस्ट्रक्शन देखना चाहते हो, निर्देश देखना चाहते हो तो आप यहाँ क्लिक करके व्यू now पे क्लिक करके देख सकते हो, या रजिस्ट्रेशन के लिए आप यहाँ क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हो। और जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका है तो यहाँ क्लिक करके उसका जो रजिस्ट्रेशन क्या क्या किया है ये देख सकता है। उसके अलावा नीचे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि आपका जो जब आप रजिस्टर करोगे उसमें सेव बटन कैसे दबाना है और आपका जो फोटो है, आपका सिग्नेचर है, ये कितना साइज का होना चाहिए। बाकी थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन यहाँ दिया गया है, आप चाहो तो इसको देख सकते हो। तो एडवर्टाइजमेंट में कुछ नहीं है, छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है। मैं फिर से भी इसको आपको थोड़ा डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। डाउनलोड हो गया है। तो ये देखिए ये एक छोटा सा इंस्ट्रक्शन है। मैं फिर से इसको जूम कर लेता हूँ। छत्रपति शिवा साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर, ये state university of Uttar Pradesh, application invited for the PhD program दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस, इतना ही मेंशन किया गया है। और यहाँ जो लास्ट डेट मेंशन किया गया है नाइन्थ अगस्त दो हज़ार इक्कीस, इसको आप याद रखिए, ठीक है। ये छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है। नाउ अभी इसका जो इंस्ट्रक्शन है, अभी हम इसका इंस्ट्रक्शन देखेंगे। हम यहाँ भी इसको डाउनलोड करके रखे हैं, मैं आपको वही दिखा देता हूँ। यह है इसका इंस्ट्रक्शन, Brochure है इसका। तो देखिए ये यहाँ मेंशन किया गया है, information brochure PhD admission दो हज़ार इक्कीस, Chhatrapati Shahu ji Maharaj university Kanpur. तो हम वाइस चांसलर का मैसेज है, ये बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आप चाहो तो इसको भी देख सकते हो। हम डायरेक्ट चलेंगे इसका जो प्रोसीजर पे। About the PhD programme आप चाहो तो पढ़ सकते हो। Then university, then Radha Krishna scholarship यहाँ देख सकते हो। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है राधा कृष्णा स्कॉलरशिप में, Radha Krishna scholarship of five thousand rupees per month would be provided top fifty PhD student who would be joining university campus. In addition to top fifty scholarships would be provided for the scholars joining affiliated college. तो ये एक बहुत अच्छा चीज़ है कि आपको स्कॉलरशिप के साथ साथ आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा कि यूनिवर्सिटी के साथ जो भी एफिलिएटेड कॉलेज है वहाँ भी ज्वाइन करने का आपको एक मौका मिलेगा। इसका मतलब आपका कोर्स के साथ साथ एक जॉब भी आपको मिल जाएगा और इसके फ्यूचर में भी आपके ये बहुत हेल्प करेगा। ये एक बहुत एक अच्छा चीज़ है। Then हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे, बाकी आप चाहो तो यहाँ भी बहुत सारे चीज़ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो।
Then यहाँ देखिए C J M university research Radhakrishnan scholarship के बारे में वही कुछ बताया गया है। आप चाहो तो इसका जो एप्लीकेशन प्रोसीजर यहाँ क्लिक करके भी आप देख सकते हो। और इसके लिए जो एज लिमिट रखा गया है ये टोटल अट्ठाईस साल रखा गया है हाईएस्ट, और पाँच साल का रिजर्वेशन मीन्स रिलैक्सेशन मिल जाएगा जो भी एस सी एस टी या schedule caste O B C physical handicapped student apply करते हैं। Then इसके अलावा यहाँ देखिए और एक स्कॉलरशिप है, आप देख सकते हो छत्रपति साहू जी महाराज स्कॉलरशिप। देखिए यहाँ मेंशन किया गया है, on the occasion of the birth anniversary of the Chhatrapati Shahu ji Maharaj, the university announces to the provide scholarship of ten thousand per month to a P H D scholar who would work on the various facts of Chhatrapati Shahu ji Maharaj. ठीक है, तो इनके ऊपर जो यदि कोई काम करना चाहते हैं तो उनको भी हर महीने दस हज़ार करके यहाँ स्टाइपेंड मिल जाएगा। Then Deendayal Upadhyay scholarship, यहाँ भी देखिए यहाँ मेंशन किया गया था university announces to provide scholarship ten thousand rupees per month to a P H D scholar who would work on various facts of the Pandit Deendayal Upadhyay. तो इनके ऊपर भी यदि कोई रिसर्च करना चाहते हैं तो उनको भी हर महीने में दस दस हज़ार करके मिल जाएगा। तो इस प्रकार का बहुत सारा स्कॉलरशिप है, आप चाहो तो इसका फायदा उठा सकते हो। तो इसके लिए थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन गैदर करना पड़ेगा, यूनिवर्सिटी के साथ कम्युनिकेट करना पड़ेगा, तभी आपको ये सारे के सारे मिल जाएगा। इसके अलावा देखिए C S J M, D D U scholarship, ये बहुत सारा चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है। आप चाहो तो इसको थोड़ा पढ़ लीजिए तो आपको ये बहुत हेल्प करेगा। ठीक है, मैं आपको सारे के सारे चीज़ इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। Then eligibility criteria, यहाँ देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सबको पता है, कम से कम आपका जो मास्टर्स डिग्री में पचपन परसेंट होना चाहिए और जो भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे उनके लिए फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। Then हम चलते हैं थोड़ा नीचे। Then admission process, admission process आपका पूरा ऑनलाइन होगा और उसके साथ साथ आपका एक एंट्रेंस टेस्ट होगा, एंट्रेंस टेस्ट उसके बाद आपका एक वाइवा होगा। यहाँ मेंशन किया गया है the university shall admit P H D student through the entrance test named Chhatrapati Shahu ji Maharaj university entrance test. तो आपको ये एंट्रेंस टेस्ट देकर ही आपको एडमिशन मिलेगा। यहाँ देखिए नीचे और एक चीज मेंशन किया गया है, इसका वेटेज क्या है, सेवेंटी is to thirty. आपको एंट्रेंस में सेवेंटी परसेंट और जो इंटरव्यू होगा इसमें थर्टी परसेंटेज का ऐसे करके वेटेज रहेगा आपको। तो आप चाहो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो इसके बाद देखिए exemption from the entrance test, कौन कौन स्टूडेंट को यहाँ एग्जम्पशन मिलेगा। फर्स्ट जो एन आर आई स्टूडेंट है, इंटरनेशनल स्टूडेंट है, इनको ये एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। सेकंड, जिन्होंने भी जे आर एफ क्लियर किया है, वो you ji C J R F हो या C S R J R F हो या गेट M H R D scholarship हो या टीचर फेलोशिप हो, D B T I C M R का कुछ भी सेंट्रल लेवल का जिन्होंने भी एग्जाम क्लियर किया है उनके लिए ये एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। थर्ड, सर्विंग आर्मी और इंडियन नेवी और एयरफोर्स, जिन्होंने भी इंडियन आर्मी में किसी भी विभाग में पंद्रह साल से ज़्यादा काम किया है उनके लिए ये एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये तीन पॉइंट है, आप यहाँ देख सकते हो। Then हम थोड़ा नीचे चलते हैं। Then no exemption from the entrance test, बाकी सारे के सारे स्टूडेंट के लिए ये एग्जाम देना पड़ेगा, कंपलसरी है। और इसके साथ साथ यहाँ देखिए और एक चीज़ मेंशन किया गया है, GATE, NET, SET qualified candidates would be required to appear in the examine entrance examination, weightage of ten percent would be given for the this candidates. जिन्होंने भी गेट क्वालिफाई किया है, नेट क्वालिफाई किया है, स्लेट क्वालिफाई किया है, इनको यहाँ एग्जाम देना पड़ेगा, मगर उनके लिए फैसिलिटी क्या है, उनको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का वेटेज मिलेगा। एग्जाम्पशन कैटेगरी में हमने जो देखे थे वहाँ लिखा हुआ है सिर्फ जे आर एफ वालों को एग्जाम्पशन है, उनको देने की जरूरत नहीं है, मगर यहाँ गेट, नेट, स्लेट वालों को देना पड़ेगा, इनके लिए एग्जाम्पशन नहीं है, इनके लिए एक्स्ट्रा जो बेनिफिट मिलेगा इनको टेन परसेंट एक्स्ट्रा वेटेज मिल जाएगा। तो इसको थोड़ा सा आप याद रखिए। Then to stage आपका जो प्रोसेस होगा, यहाँ भी और एक चीज़ दिया गया है, आपका ये जो एंट्रेंस टेस्ट होगा इसका दो प्रकार का एंट्रेंस टेस्ट होगा। ठीक है, टोटल जो यहाँ मार्क है ये आपका हंड्रेड मार्क्स होगा। ठीक है, और इसमें सारे के सारे जो क्वेश्चन होगा वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आएगा आपका कहाँ से ना, रिसर्च मेथोडोलॉजी से यहाँ मेंशन किया गया है, और बाकी जो फिफ्टी परसेंट का क्वेश्चन होगा ये आपका आएगा पर्टिकुलर आपका जो सब्जेक्ट है, और ये दो घंटे का एग्जाम होगा। ठीक है, इसमें आपको टोटल जो मार्क्स है ये टोटल चार सौ मार्क होगा, एक क्वेश्चन के लिए चार मार्क दिया जाएगा, और यहाँ नेगेटिव मार्किंग है। देखिए यहाँ पॉइंट टू में यहाँ मेंशन किया गया है, there shall be negative marking on each wrong answer one mark will be deducted. ठीक है, यहाँ नेगेटिव मार्किंग है तो इसको थोड़ा ध्यान रखना। और यहाँ आपका जो परसेंटेज जो कैलकुलेट होगा ये एक्चुअली ये परसेंटेज में कैलकुलेट नहीं होगा, ये जो आपका कैलकुलेट होगा ये आपका परसेंटाइल में कैलकुलेट होगा। परसेंटाइल और परसेंटेज में बहुत डिफरेंस है, यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया है। देखिए पॉइंट नंबर थ्री तीन में यहाँ मेंशन किया गया है, the entrance result shall be prepared by the estimating the percentile of marks obtained in the entrance test, percentile score will be used for preparation of the entrance merit list. Percentile यहाँ मेंशन किया गया है, परसेंटेज नहीं। ठीक है, परसेंटेज और परसेंटाइल के अंदर में डिफरेंस ये है कि आपका जितने भी सारे क्वेश्चन है सारे के सारे क्वेश्चन का जो मार्क्स है इसको हम परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं, जो जिसको हम बोलते हैं हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट से लेकर जो भी जितना मार्क रखेगा इसी के हिसाब से हम कैलकुलेट करेंगे। परसेंटाइल में क्या आता है जनरली, जो जो हाईएस्ट मार्क रखेगा वो कोई भी स्टूडेंट हो सकता है, वो नाइन्टी रखेगा या नाइन्टी फाइव रखेगा या एटी रखेगा, उसी को ही हम बेस लेंगे, उसी को ही हम हंड्रेड लेंगे और उसी के बेस पर हम इसको परसेंटाइल कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, हम पूरा जो मार्क है सौ क्वेश्चन का इसको हम नहीं लेंगे, तो ऐसे ही परसेंटाइल कैलकुलेट होता है। ठीक है, जनरली आपको समझने के लिए। बाकी ये सारे के सारे प्रोसीजर आप देख सकते हो। Then P H D registration, Then subject आप यहाँ देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट है। जैसे कि मैंने आपको बताया था बयालीस सब्जेक्ट्स है और more than nine ninety nine hundred eighty से भी आपको सीट्स मिल जाएगा। देखिए यहाँ कोर्स है, सब्जेक्ट यहाँ मेंशन किया गया है। Then regular states in the C S J M, then regular seats in the college. Biochemistry में टोटल जो सीट्स है यूनिवर्सिटी के रेगुलर स्टूडेंट के लिए चार। Then biotechnology regular seats नहीं है। Then botany में यहाँ देखिए बावन सीट्स है। तो इसी प्रकार का आप पूरा सीट्स देख सकते हो। Life science, zoology, microbiology, business management, chemical engineering, chemistry, commerce, computer science and engineering, defence and strategic studies, military studies, drawing and painting, economics, education, education training, English literature, genetics and plant breeding, then geography, Hindi literature, history, home science, horticulture, material science and meteorology engineering, mathematics, medical uh, laboratory technology, music, pharmacy, philosophy, physical education, physics, physiotherapy, political science, then psychology, Sanskrit, social work, lifelong learning and the extension, then sociology, then Urdu, agricultural economics, law, journalism and mass communication, M E D, biochemistry. ये सारे के सारे टोटल बयालीस सब्जेक्ट्स है और इसको आप यदि टोटल मिला दोगे तो एट सेवेंटी टू आपका सीट्स हो जाएगा, sorry nine seventy two seats हो जाएगा टोटल, मीन्स लगभग हज़ार के नज़दीक आपका सीट्स है। Then यहाँ आप देख सकते हो इसके लिए जो एप्लीकेशन फ़ी जो रखा गया है ये जनरल के लिए है दो हज़ार पाँच सौ रुपया, ठीक है। और जो रिजर्व कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए रखा गया है पंद्रह सौ रुपया। और यहाँ मेंशन किया गया है please note that this fees is not refundable under any circumstances. तो ये जो फी आप एक बार पे कर दोगे तो आपको दोबारा ये नहीं मिलेगा। दो ढाई हज़ार रुपया है जनरल एंड ओ बी सी के लिए और बाकी रिजर्व कैटेगरी के लिए पंद्रह सौ रुपया। बाकी यहाँ आप देख सकते हो subject for entrance examination of P H D with the link for the syllabus, आपको जो प्रिपेयर होना है आप यहाँ देख सकते हो। और ये रिलेटेड टू कौन कौन सा एग्जाम का रिलेटेड है आप यहाँ भी देख सकते हो। तो डायरेक्ट आपका जो सी एस I R या you ji C net का जो सिलेबस है सेम वही है और कुछ भी जो सेम है जो इंजीनियरिंग सब्जेक्ट या साइंस के सब्जेक्ट वो गेट का इक्विवेलेंट है। तो आप चाहो तो उसी सेम सिलेबस को आप लेकर आप प्रिपेयर हो सकते हो। यहाँ पूरा डिटेल्स दिया गया है, आप चाहो तो इसको भी देख सकते हो। और यहाँ छोटा कुछ जनरल गाइडलाइंस यहाँ दिया गया है, फॉर्म अप्लाई करते वक्त आपको ये थोड़ा सा फॉलो करना पड़ेगा। और इम्पोर्टेंट डेट्स यहाँ देखिए, कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन उन्नीस तारीख से ऑलरेडी शुरू हो चुका है। इसका जो लास्ट डेट है ये नाइन्थ अगस्त है। Then admit card आपका रिलीज हो जाएगा चौदह अगस्त को। Then entrance जो टेस्ट होगा ये आपका पच्चीस अगस्त को होगा। Then की अपलोडेड ऑफ ग्रीवियंस आपका छब्बीस अगस्त को। आपके यदि कुछ भी क्वेरी है तो आप यहाँ अपलोड कर सकते हो। Then revise की अपलोड आपका तीस को होगा। Then declaration of result आपका थर्ड सितंबर होगा। तो इस प्रकार का सारे के सारे प्रोसीजर है, आप चाहो तो इसका भी एक स्नैपशॉट भी ले सकते हो। Then helpline number आप यहाँ देख सकते हो, आपका कुछ भी क्वेरी है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। और यहाँ यूनिवर्सिटी का एड्रेस दिया गया है। बाकी इसको अप्लाई कैसे करना है, देखिए अप्लाई करने के लिए हमने यहाँ अप्लाई बटन पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ देखिए रजिस्ट्रेशन पंजीकरण के लिए यहाँ देखिए गो शुरू करें, यहाँ हम क्लिक करते हैं। यहाँ देखिए PhD एंट्रेंस के ऊपर हमें क्लिक करना पड़ेगा। Then हमें यहाँ चूज करना पड़ेगा PhD, then category, कौन सा कैटेगरी से मैं बिलोंग करता हूँ इसी के हिसाब से हमें यहाँ चूज करना पड़ेगा। मैं चूज कर लेता हूँ। Then यहाँ फिर से एक मेंशन किया गया है, are you a physically challenge, यदि येस नो तो ऐसा आपको मानना पड़ेगा, मैं नहीं हूँ या हूँ, ठीक है, तो मैं नहीं हूँ। और एडमिशन मोड, एडमिशन मोड क्या है, apply with C M J G P H D entrance test और विदाउट एंट्रेंस टेस्ट। जो भी एग्जेम्प्टेड कैटेगरी मैंने जो दिखाया था, तीन कैटेगरी है, जिन्होंने जे आर एफ किया है और जिन्होंने आर्मी में सर्व किया है और जो थर्ड पॉइंट था जिन्होंने इंटरनेशनल स्टूडेंट है। तो ये तीन जो कैटेगरी है ये एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आएंगे। तो आप कौन सा कैटेगरी से आते हो, आप जनरल कैटेगरी से आते हो मीन्स एंट्रेंस टेस्ट कैटेगरी या एग्जेम्प्टेड, ये आपको मानना पड़ेगा। उसके बाद आपको प्रोसीड फर्दर जब आप क्लिक करोगे तो ये आपका प्रोसीड हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। देखिए नीचे आपका डिटेल्स आ गया है, तो आप इसको भी फिलअप कर सकते हो। और यहाँ देखिए और एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, कोर्स अप्लाइड फॉर, तो आपको पता है हमने तो PhD के लिए यहाँ अप्लाई कर रहे हैं। और उसके साथ साथ आप यहाँ देखिए राइट साइड में आपका स्पेशलाइजेशन मेंशन किया गया है। जब आप स्पेशलाइजेशन आप फिलअप करोगे, आप स्पेशलाइजेशन लेने के बाद फर्स्ट जो ऑप्शन है बायो बायोकेमिस्ट्री, इसके बाद देखिए यूनिवर्सिटी, यहाँ देखिए क्वालिफाइड कोर्स ए, सेकंड में मेंशन किया गया है क्वालिफाइड कोर्स बी, और क्वालिफाइड कोर्स बी जो मेंशन किया यहाँ देखिए मेंशन किया गया है रिजल्ट अवेटेड, मीन्स जो थर्ड ईयर में है या लास्ट सेमेस्टर में उनके लिए। तो यदि आप कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको दोनों ही मारना पड़ेगा, मीन्स सेम, दोनों ही सेम मानना पड़ेगा आपको, means B S C sorry M S C जो भी है सारे के सारे दोनों जगह पे आपको सेम ही देना पड़ेगा, तभी आप प्रोसीड कर सकते हो। तो ये छोटा सा डिटेल्स था और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और जिसको भी यहाँ एडमिशन लेना है जितना जल्दी हो सके एडमिशन ले लीजिए। और ये था डिटेल्स। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.